Hello friends, सुप्रभात। आपके अपने ही चैनल ठीक है में स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे शिक्षा विभाग और शिक्षा जगत से जुड़ी तमाम अपडेट्स के बारे में। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले एक सौ बिरासी सीटों पे शारीरिक शिक्षकों की होगी बहाली। ये दिसंबर 2019 में जो आयोजित हुई थी stet 2019 के साथ फिजिकल टीचर शारीरिक शिक्षकों की जो एग्ज़ाम हुई थी, उसी से रिलेटेड ये खबर है। आप अपने ज़िलों के अखबारों को भी पलटाइएगा तो आपको अपने ज़िले के अखबारों से शारीरिक शिक्षा से संबंधित पूर्ण जानकारी मिल जाएगी। ये अररिया ज़िले का है, पूर्णिया ज़िले का भी है, कटिहार का भी है, पटना इत्यादि का भी है। आप देख सकते हैं, 26 तक कर सकते हैं आवेदन। योग्यता परीक्षा पास होना जरूरी है। 26 तक जो आ, कर सकता है आवेदन, ये बात आप लोग याद रखिएगा। 26 तक डेट दिया गया है, वो ही व्यक्ति आवेदन कर सकते हैं जो शारीरिक परीक्षा 2019 में जो आयोजित हुई थी वो पास हों। एक सौ बिरासी सीटों पर शारीरिक शिक्षकों की बहाली होगी। टोटल सीट आप सभी को मालूम है कि 8,386 सीटें थी, जिसमें से 3000 समथिंग कुछ पास थे अभ्यर्थी। तो इनमें से अररिया जिलों को आवंटित किया गया है शारीरिक शिक्षकों की सीट जो है वो एक सौ बिरासी है। जी हाँ, प्रारंभिक स्कूलों में एक एक शारीरिक शिक्षकों की होनी है बहाली। बहाली की पूरी प्रक्रिया एवं तिथिवार यहाँ पे दिया हुआ है। डिटेल्स में और आगे वीडियो में बढ़ने से पहले, तमाम अपडेट देखने से पहले आपसे हमली रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे। अब तक आपका बहुत सपोर्ट मिला है, आशा है कि आगे भी यूँ ही सपोर्ट मिलता रहेगा। सीधे रुख करते हैं डिटेल्स की तरफ। तो बहाली की प्रक्रिया पूरी, पूरी प्रक्रिया तिथिवार आवंटित कर दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चयनित अभ्यर्थियों को 28 मई को, जी हाँ 28 मई को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। ये stet 2019 के ही साथ विज्ञापन आया था, जबकि इसकी बहाली हो रही है, stet फंसा हुआ है। हालांकि जजमेंट आ गया, अब क्वालिफाइड नोट इन मेरिट वाला जो मुद्दा था, एक बहुत बड़ा जो कांटा था, बाधक था, वो हट गया। आपने कल के जजमेंट को देखा होगा तमाम यूट्यूब चैनलों पे या अखबारों में या न्यूज़ चैनलों पे। जैसे अब स्टेट सेकेंडरी वाला का भी मुद्दा साफ हो जाता है तो सेवन्थ फेज का रास्ता बिल्कुल साफ होगा। अब सेवन्थ फेज को आने में विलंब नहीं होनी चाहिए। नियोजन इकाई के सदस्य सचिव 29 अप्रैल को अभ्यर्थियों की औपबंधिक मेधा सूची जारी करेंगे। मेधा सूची पर आपत्ति प्राप्त करने के लिए सूची को जिले के एनआईसी के वेब पोर्टल पर 29 को प्रकाशित किया जाएगा। 29 से 5 मई तक आपत्ति प्राप्त की जाएगी। अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है तो आप कर सकते हैं। 29 से 5 मई के बीच प्राप्त आपत्ति के निराकरण के बाद नियुक्ति प्राधिकार से मेधा सूची पर अंतिम रूप से 9 मई तक अनुमोदन प्राप्त किया जाएगा। डेट आप याद रखें, 9 मई को ही अंतिम मेधा सूची जिले के एनआईसी पोर्टल पर डाल दी जाएगी। 12 मई को जिला स्तर पर कैंप आयोजित करके मेधा क्रम में अभ्यर्थियों को आमंत्रित कर उनके प्रमाण पत्रों की जांच होगी।
परम पर दोस्तों, प्रमाण पत्र जांच होने के बाद तेरह मई को कोटिवार रिक्ति के अनुसार चयन सूची जिले के एनआईसी वेब पोर्टल पर अपलोड होगी। इसके पंद्रह दिन बाद यानी अट्ठाईस मई को नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। एक शुभ समाचार, एक शुभ खबर, एक सेवन्थ फेज का जो स्टेट 2019 में जो कोर्ट में पीआई लगा था वो हटा, और एक जो शारीरिक शिक्षक बहाली जिसमें कोई इशू नहीं थी, खामखा फंसा हुआ था, उसका भी रास्ता क्लियर हो गया। 28 मई तक इनको वितरण नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो। किस नियोजन इकाई में कितने पद खाली है आप देख लीजिए। अररिया के जो भी निवासी हों इस पर ध्यान दें। प्रखंड नियोजन इकाई सिकटी एवं पलासी में बीस बीस, रानीगंज प्रखंड में अठारह, नरपतगंज में सोलह, फारबिसगंज कुर्साकांटा प्रखंड में बाईस बाईस पद है शारीरिक शिक्षक बहाली के। जोकीहाट प्रखंड में नौ और भरगामा में सत्रह, अररिया प्रखंड में नौ, अररिया नगर परिषद में ग्यारह, नप यानी नगर परिषद जोगबनी में एक, नवगठित नगर पंचायत जोगीहाट में जोकीहाट में एक, नवगठित नगर पंचायत नरपतगंज में चार, रानीगंज में दो सीटों पर बहाली होगी। स्थापना डीपीओ रवि रंजन ने कहा बहाली पूरी तरह से पारदर्शिता पूर्ण माहौल में होगी। तो कुल मिलाकर अररिया जिले के में सभी प्रखंडों को, नगर पंचायतों को मिलाकर एक सौ बिरासी सीटें शारीरिक शिक्षकों की होगी और प्रत्येक प्रारंभिक स्कूल में एक एक शारीरिक यानी फिजिकल टीचर की बहाली होनी तय है। तो ये जो शारीरिक शिक्षक जिसमें आठ हज़ार तीन सौ छियासी शारीरिक शिक्षक का सीटें खाली हैं, उनमें एक सौ बिरासी अररिया जिले के हैं। लेकिन खास बात है कि इसमें वही अभ्यर्थी योग होंगे जो 2019 में आयोजित शारीरिक शिक्षक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक की परीक्षा पास कर चुके हैं। योग्य एवं इच्छुक अभ्यर्थी छब्बीस अप्रैल तक संबंधित नियोजन इकाई में आवेदन कर सकते हैं। जिले में सभी नौ प्रखंडों के अलावा अररिया एवं जोगबनी नगर परिषद एवं नवगठित जोकीहाट रानीगंज नगर पंचायत की सीटें दी गई है। बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 में निहित प्रावधान के आलोक में जहां एक सौ से अधिक विद्यार्थी नामांकित हैं, वैसे सभी प्रारंभिक स्कूलों में एक एक शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य स्वास्थ्य अनुदेशक बहाल होने हैं। यहाँ बता देते चले कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के एस के सहयोग से इस पद पर नियुक्ति के लिए दिसंबर 2019 में योग्यता परीक्षा ली गई थी। इस परीक्षा में केवल तीन हज़ार पाँच सौ तेईस अभ्यर्थी सफल हुए थे, यानी आंकड़े पर नजर डालें तो तीन हज़ार पाँच सौ तेईस की नियुक्ति के बाद दो हज़ार आठ सौ तिरसठ पद रिक्त हो जाए रह जाएंगे। याद रखिए दो हज़ार आठ सौ तिरसठ पद रिक्त रह जाएंगे। सबसे अधिक सैंतीस अनारक्षित महिला पद के लिए जिले के कुल एक सौ बिरासी में से सबसे अधिक सैंतीस अनारक्षित महिला पद पे बहाली होगी, यानी एक सौ बिरासी में से सैंतीस जो है महिला के लिए है, बाकी जो बच गया एक सौ पंद्रह सीटें वो सभी के लिए होंगी। अनारक्षित पद पर छत्तीस, एस सी एस टी पद पर चौदह, S C S C S C F पद पर पंद्रह, एस टी एवं एस टी पद पर एक एक, यू बी सी सोलह, यू बी सी सत्रह, बी सी एवं बी सी एफ ग्यारह ग्यारह, आर एफ पाँच और ई डब्ल्यू एस एवं ई डब्ल्यू एस एफ के नौ नौ पद शामिल हैं। तो ये एक सौ बिरासी सीटों पर शारीरिक शिक्षकों की बहाली संबंधित ये न्यूज़ थी। आप अपने ज़िलों के अखबारों को भी पलटाइएगा तो आपको अपने ज़िले से डिटेल्स मिल जाएगी कि आपके ज़िले में कितने सीटें और कहाँ कितने सीटें किस नियोजन इकाई में। फिर से रिपीट कर दूं, ये लोग वही लोग आवेदन कर सकते हैं जो 2019 में आयोजित शारीरिक शिक्षक बहाली में पास हैं। और बाकी डिटेल बात करें तो गर्मी के आकलन के बाद स्कूलों में छुट्टी पर निर्णय। ये आ, गर्मी की छुट्टी के विषय में विजय कुमार चौधरी ने मंगलवार को कहा कि बिहार में भीषण गर्मी और तापमान के बढ़ने आकलन किया जा रहा है, उसके बाद छुट्टी दी जा सकती है या नहीं दी सकती, इस पर जल्द निर्णय लिया जाएगा। डीएलएड के पंजीयन आवेदन 25 तक। ये शिक्षा विभाग से जुड़ी तमाम अपडेट्स है कि डीएलएड शिक्षण सत्र 2021-23 में नामांकित अभ्यर्थियों के लिए एक बार फिर ऑनलाइन पंजीयन आवेदन करने की तिथि बढ़ा दी गई है। अब 20 से 25 अप्रैल तक मौका दिया गया है। अब वहीं बात करें कि केंद्र सरकार ने S T at the school के तहत दी है मंजूरी। गरीब घर के विद्यार्थियों को किसी साइबर कैफे में नहीं जाना होगा। इस साल ढाई हज़ार स्कूल बनेंगे स्मार्ट कंप्यूटर लैब से लेस होंगे। अगर ऐसा होता है तो सेवन्थ फेज में जो एसएससी यानी जो सोशल साइंस के टीचर में जो कहा जा रहा है बहुत भीड़ है इसमें और कंप्यूटर में बहुत भीड़ है, तो कहीं ना कहीं राहत मिलेगी कंप्यूटर वालों को। छः लाख चालीस हज़ार रुपये खर्च होंगे। पंद्रह सौ पैंसठ माध्यमिक उच्च माध्यमिक जबकि आठ सौ नवासी मध्य विद्यालय में लगेंगे कंप्यूटर। तो जाहिर सी बात है जहाँ कंप्यूटर लगेंगे वहाँ कंप्यूटर ऑपरेटर की यानी कंप्यूटर शिक्षक की भी ज़रूरत होगी। तो यहाँ प्रभावी शिक्षण वातावरण उपलब्ध कराना मकसद है। बिहार में है ये चुनौतियाँ कि एसटी से संबंधित महंगी सामग्री का रख रखाव, राज्य के विद्यालय में अध्यापकों तथा अन्य कर्मियों को आईसीटी की उपयोगिता का ज्ञान नहीं होना, बिहार के शिक्षकों द्वारा शिक्षण में आई आई सी आई सी टी का उपयोग न के बराबर करना, सरकारी स्कूल के विद्यार्थी भी इनके लिए नहीं है बहुत तैयार। तो बहुत सारे बात है कि भौगोलिक उद्देश्यों के कारण योजना का संचालन किया जा रहा है ताकि वैसा माहौल मिले, अच्छा छात्राओं के लिए प्रभावी शिक्षण वातावरण उपलब्ध कराना भी इसका मकसद है। यानी इसका निष्कर्ष निकाले तो कहीं ना कहीं अगर ढाई हज़ार स्कूल स्मार्ट बनेंगे तो जाहिर सी बात है कि ढाई हज़ार लगभग कम से कम ढाई हज़ार शिक्षकों की भी आवश्यकता होगी। जो सेवन्थ फेज में जो कंप्यूटर टीचर की पदों की जो सीट है कम है, वो अगर इस ये वाला जो न्यूज़ है अगर ये धरातल पे उतरती है और इसे शामिल कर दिया जाता है कंप्यूटर शिक्षकों में, तो कहीं ना कहीं कंप्यूटर शिक्षकों की जो सीट की मारामारी है वो कहीं ना कहीं बहुत हद तक कम होगी। तमाम बातें दी गई है, आप इसे डिटेल्स में पढ़ लीजिएगा। अगला खबर है कि एस एन एस कॉलेज के एक दर्जन शिक्षक हाजिर बनाकर गायब। यही बिहार के कुछ विद्यालय कुछ कॉलेजों का यही हाल है। यहाँ पे शौर्य नारायण सिंह राजकुमार सिंह कॉलेज के एक दर्जन से अधिक शिक्षक एवं कर्मी गायब पाए गए।
परीक्षा परिणाम दस तक घोषित करे पीयू, ये पूर्णिया विश्वविद्यालय से, जो भी पूर्णिया विश्वविद्यालय से हैं ध्यान दें कि पार्ट वन परीक्षा फॉर्म और रजिस्ट्रेशन फॉर्म की तिथि जारी करने की मांग हुई मुखर, और पार्ट थ्री दो हज़ार इक्कीस का परीक्षा परिणाम जारी करने की मांग को लेकर डीएसडब्ल्यू से मिले छात्र नेता और उन्होंने धमकी भी दी है, धमकी क्या चुनौती दी है कि अगर पार्ट पार्ट थर्ड का रिजल्ट जल्दी नहीं आता है तो हम लोग आंदोलन करने के लिए विवश होंगे, क्योंकि इन लोगों को पच्चीस से जो है बीएड प्रवेश परीक्षा यानी एंट्रेंस एग्जाम होना है, तो ग्रेजुएशन फाइनल होगा क्योंकि उसमें अंक पत्र लगता है, तभी वो बीएड के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए आवेदन कर सकते हैं। स्कूलों में होगी केचअप कोर्स की पढ़ाई। जी हाँ, इक्कीसवीं दो से दसवीं तक के एक दशमलव सात नौ करोड़ बच्चों की पढ़ाई की क्षति की हुई भरपाई, केचअप कोर्स की तैयारी शुरू कर दी गई है। आप इसे डिटेल्स में पढ़ने के लिए वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। बीएड प्रवेश परीक्षा को 25 से आवेदन है, जो भी इच्छुक विद्यार्थी हैं बीएड करने के लिए 25 अप्रैल से पोर्टल खुल जाएगा, आप सभी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 17 मई है, 18 से 21 तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन कर सकते हैं। 9 जून को प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा, वहीं 23 जून को संयुक्त संयुक्त प्रवेश परीक्षा होगी। राज्य भर में करीब 330 कॉलेजों में 35,000 के आसपास सीटें हैं। तो ये बीएड से संबंधित न्यूज़ थी। एक सौ अभी जो हमने पढ़ा एक सौ बिरासी सीटों पर शारीरिक शिक्षकों की होगी बहाली। तमाम अपडेट्स आपसे रूबरू करवाएं, जैसे ही कोई अपडेट्स आती है शिक्षा विभाग से जुड़ी, आपसे इसी वीडियो के माध्यम से, इसी चैनल के माध्यम से वीडियो के जरिए आपसे इन्फॉर्मेशन पहुंचाते रहेंगे। बशर्ते आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे। बेल आइकन प्रेस करने के बाद ही आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगी। धन्यवाद।